Hey what's up guys, Mukesh Joshi, welcome back to another video. Recently मुझे Instagram पे किसी बंदे ने कांटेक्ट करा था और वो एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बना रहा था firebase की हेल्प से, लाइक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जिसका बैक एंड Firebase है। और लाइक उसने मेरे से ओपिनियन मांगी क्या क्या मेरी सोच है इस चीज़ के ऊपर। फिर क्यों ना मैं सबके साथ शेयर करूँ कि मैं क्या मानता हूँ या मैं क्या सोचता हूँ कि क्या हमें Firebase यूज़ करना चाहिए एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए। With that being said, intro. अब ना Firebase बहुत ही अपीलिंग बैकएंड सर्विस है। मैं पर्सनली बहुत सारी जगहों पे, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे, बहुत सारे मिनी प्रोजेक्ट्स पे अपने पर्सनल और बहुत सारे क्लाइंट्स के लिए Firebase यूज़ करता हुआ आया हूँ। मैंने बहुत सारे अलग अलग बैकएंड, चाहे कस्टम हो, चाहे Firebase हो, चाहे एम्पलीफाई हो, ए डब्ल्यू एस का, बहुत सारी चीज़ें जो मैंने ट्राई करी है। पार्स भी मैंने एक टाइम पर ट्राई किया था। तो मेरे को Firebase बहुत ही प्रॉमिसिंग बैकएंड प्लेटफॉर्म लगता है, इसीलिए मैंने अपने चैनल पर भी प्रॉपर उस पर एक प्लेलिस्ट बना रखी है। लेकिन क्या हमें Firebase को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए यूज़ करना चाहिए? ये बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जब भी कोई developer सोचता है इस टाइम पे, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू सोचो, हमारे पास व्हाट्सएप पे बहुत सारे लाइक एलिगेशंस हो रहे हैं, व्हाट्सएप को प्राइवेसी, डेटा पर प्राइवेसी को लेकर बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, हमारे पास Telegram भी मार्केट में कॉम्पीट कर रहा है, तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है इस टाइम पे मैसेंजर पूरे फील्ड पे और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, क्योंकि आपको पता है फेसबुक से सबका लोग सबका ध्यान हट गया है। अब ना जो Firebase है वो developer को ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है, इतना आसान कर देता है किसी भी चीज़ को डेवलप करना कि मतलब सबका दिमाग इस टाइम पे चल रहा है कि क्या नया बनाए, क्या नया बनाए, लगता है नया व्हाट्सएप बनाते हैं, नया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बनाते हैं। तो बहुत बार लोग Firebase को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए यूज़ करते हैं। और बहुत बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे है कि Firebase क्या हमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए यूज़ करना चाहिए, क्योंकि जिसने Firebase यूज़ करा है, जिसने कभी यूज़ प्लेटफॉर्म के लिए अपने किसी भी प्रोडक्ट या किसी भी सर्विस के लिए यूज़ करा तो उसको पता होगा Firebase बहुत ही ज़्यादा ईजी है इंप्लीमेंट करना। उस पर अगर आप GCP जो गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म है उसके अंदर होगे, उस अम्ब्रेला के अंदर सारी ऐसी सर्विसेज हैं, सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो आप यूज़ कर, कर सकते हो एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। फिर चाहे वो ईमेल सेंड करना हो, चाहे वो आपका ऐप इंजन है, चाहे वो मीडिया एनकोडर है, कोई भी चीज़ें हैं, आपके डेटाबेस है, आपके सब कुछ आपके पास है, ऑथेंटिकेशन से लेके स्टोरेज से लेके सब कुछ आपके पास अंडर वन अम्ब्रेला आपका अवेलेबल है। तो एक, एक नॉर्मल developer सोचेगा कि क्यों ना मैं Firebase यूज़ करूँ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए। जहाँ Firebase हमें इतना अपीलिंग लगता है और हमें लगता है कि बहुत ज़्यादा आसान है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, वहीं पे हम हमेशा एक चीज़ ओवरलुक या अंडरलुक कर देते हैं, वो है उसकी प्राइसिंग। लाओ अगर आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म कोई भी प्लेटफॉर्म उठा लो तो बहुत ही मुश्किल होता है किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को प्रॉफिटेबल बनाना या फिर या फिर ये कह सकते हो उससे एक बिजनेस मॉडल निकालना। और जब भी अगर कोई नया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बनता है तो बहुत मुश्किल होता है कि उसको मोनेटाइज करना। अब मोनेटाइज नहीं कर रहे हो तो उसका जो भी खर्चा आएगा वो आपको उठाना है। अब बहुत बार लोग बोलते हैं कि Firebase चीपर है as compare to custom backend, क्योंकि कस्टम बैकएंड बनाने में बहुत टाइम लगता है, एट द सेम टाइम आपको स्टार्टिंग से सर्वर थोड़ा हैवी चाहिए। लेकिन Firebase में ऐसा कुछ नहीं है, जितना आपका रीड राइट हो रहा है उस हिसाब से बिलिंग आती है। लेकिन आप एक चीज़ भूल जाते हो कि जो Firebase में फॉर एग्जांपल जब सोशल मीडिया खोलते हो तो बहुत एक जो फीड है वो बहुत ही ज़्यादा कंटेंट हैवी है, यानी कि उसमें बहुत सारा कंटेंट लोड होने वाला है। आपके स्टोरेज से कंटेंट फैच होगा, जो इमेजेस है, मीडिया है, चाहे वीडियो है, चाहे ऑडियो है, चाहे वो इमेजेस है। आपके डेटाबेस से क्वेरीज फैच होंगी, डेटा, डेटा जो भी आपका डेटाबेस का डेटा है वो फैच होगा, यानी कि आपका बहुत सारा डेटा यूज़ पे आने वाला है। आपकी जो रीड्स होंगी बहुत हाई जाने वाली है और आपके राइट्स भी एज़ कंपेयर टू कोई अदर प्लेटफॉर्म जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप ecommerce बना रहे हो या एक नॉर्मल पोर्टफोलियो या फिर नॉर्मल एक अपने एक सिलेक्टेड कम्युनिटी के लिए कोई चीज़ प्लेटफॉर्म बना रहे हो, उसके कंपेयर में एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बहुत ही ज़्यादा रीड एंड राइट कंज्यूम करता है। अब ना सोचने वाली बात है कि आपके पास ऐसा कोई मोनेटाइजेशन बिजनेस मॉडल है या फिर आपका कोई ऐसा प्राइसिंग मॉडल है जो आपके पूरी एक्सपेंस को कवर करने वाला है, क्योंकि जितने रीड एंड राइट आप मारने वाले हो, लोग इनिशियली सोचते हैं कि यार ठीक है मेरा प्लेटफॉर्म पॉपुलर हो जाएगा तो मैं उसमें गूगल एड्स लगा के रेवेन्यू निकालूंगा। लेकिन आप सोचो कि आपने रिसेंटली कोई ऐसा प्लेटफॉर्म या कोई भी ऐसी सर्विस यूज़ करना पसंद करते हो जिसमें एड्स आते हो, वो भी गूगल एड्स जो इंटरस्टिशियल होते हैं, रिवॉर्डेड होते हैं और बैनर्स आते हैं, लाइक पूरा यूआई ब्लॉक करता है गूगल एड्स, तो मतलब ही नहीं कि कोई ऐसा यूज़र, एक नॉर्मल यूज़र आपका ऐसा प्लेटफॉर्म यूज़ करे जो मतलब जिसमें हर थोड़ी देर में कोई ना कोई ऐड आपका यूआई ब्लॉक करता हो। तो मतलब मैं पर्सनली ऐसे एक्सपीरियंस के ऊपर नहीं जाना चाहूँगा या ऐसे कोई प्लेटफॉर्म यूज़ करना नहीं चाहूँगा जिस पर ऐसा एक्सपीरियंस आता हो। तो एक चीज़ तो यहाँ से मेरे को समझ में आ जाती है कि मैं गूगल एड्स या फिर कोई ऐसा ऐड प्लेटफॉर्म यूज़ नहीं कर सकता अपने प्लेटफॉर्म को मोनेटाइज करने के लिए। और जहाँ पे at the at the same time अगर मेरे प्लेटफॉर्म पॉपुलर होता है तो मेरे लिए रीड एंड राइट का जो खर्चा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है, क्योंकि एक्सपोनेंशियल कॉस्ट आती है Firebase की जब आपका जो आपका पूरा प्रॉपर बिजनेस है या फिर जो प्लेटफॉर्म है जो ग्रो करता है। तो मुझे लगता है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए, चाहे वो मैसेंजर हो चाहे फिर आपका आ, कोई भी नॉर्मल एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, मुझे लगता है कि Firebase इतना आइडियल ऑप्शन नहीं है। यूज़ कर सकते हो अगर आप बहुत ही लिमिटेड अमाउंट ऑफ कम्युनिटी को या फिर ऑडियंस को टारगेट कर रहे हो, लेकिन अगर आप ऐसी ऑडियंस को टारगेट कर रहे हो लाइक ग्लोबली जा रहे हो, तो मुझे लगता है कि Firebase एक सूटेबल और वायबल प्रोडक्ट नहीं है आप ऐसे बैक एंड के लिए, क्योंकि इनिशियली आपको ऐसा लगेगा कि आपके लिए डेवलप करना आसान है, but at the same time आपके लिए लॉन्ग रन पे उसको मेंटेन करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। जो नेक्स्ट चीज़ मैं मेंशन करना चाहता हूँ वो ये है कि जब भी फॉर एग्जांपल कोई स्टार्टअप बनता है, कोई प्लेटफॉर्म बनता है, एक टाइम ऐसा आएगा कि आप खुद के रेवेन्यू से, खुद के फंडिंग से आप उसको नहीं कर पाओगे। एक टाइम आएगा अगर आपका बिजनेस ग्रो होता है तो आपको उसको फंड करना पड़ेगा, आपको इन्वेस्ट इन्वेस्टर ढूंढने पड़ेंगे, आपको लाइक फंडिंग उठानी पड़ेगी। लेकिन अगर आप देखोगे कोई सा भी प्लेटफॉर्म जो Firebase ऐसे बैकएंड यूज़ कर रहा हो, कोई भी उसको फंडिंग नहीं देता है। इनिशियली तो बहुत ही मुश्किल है ऐसे प्लेटफॉर्म के लिए फंडिंग उठाना जो Firebase बैकएंड के लिए यूज़ कर रहा हो। क्यों? क्योंकि Firebase में कोई भी चीज़ डेवलप करना बहुत ज़्यादा आसान है और at the same time Firebase में मोस्ट ऑफ द लॉजिक सारी सारी क्लाइंट साइड पे होती है। हमारे पास क्लाउड फंक्शन है जिसको हम यूज़ करके लॉजिक्स हम बैकएंड डाल सकते हैं, लेकिन एक डिले आता है अपने क्लाइंट साइड पे और लाइक क्लाउड फंक्शन में। कोई भी क्वेरी आप क्लाइंट साइड क्लाइंट साइड पर रन कर रहे हो, मानो मोबाइल पर रन कर रहे हो, ब्राउज़र पर रन कर रहे हो, वो सारा कोड एक्सपोज तो है एट पर एट द सेम टाइम अगर उसी वो अगर डिपेंडेंट है हमारे पास क्लाउड फंक्शंस पे, तो डिले आता है एक इन दोनों कोड की परफॉर्मेंस पे, तो वो एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक बन जाता है, डिसएडवांटेज बन जाता है डेवलपर्स के लिए एक रियल टाइम इश्यूज़ पे। अब ये जितनी भी चीज़ें इन सबको टैकल करने के लिए टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे पास कोई ना कोई सॉल्यूशन रहता ही है, लेकिन फिर भी इतना फीजिबल नहीं, इतना वाइबल नहीं है, इतना प्रॉमिसिंग नहीं है जितना प्रॉमिसिंग हमारे पास प्रॉपर एक कस्टम बैकएंड होता है। अब सवाल ये आता है कि क्या क्या कोई भी Firebase को यूज़ करके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म नहीं बनाता है? बिल्कुल बनाता है। Firebase बहुत ही प्रॉमिसिंग बैकएंड है, लेकिन अगर आप उसको इस तरीके से यूज़ करने की सोच रहे हो कि मैं इसमें पूरा प्रोडक्ट बना दूंगा फुल्ली फ्लेज्ड, और उसके बाद सोच रहे हो कि मैं गूगल एड से या फिर कोई प्रॉपर एड प्लेटफॉर्म की हेल्प से रेवेन्यू मॉडल निकालूंगा, उसका खर्चा उठाऊंगा, तो आप कभी भी नहीं कर पाओगे, क्योंकि उसका खर्चा इतना ज़्यादा आने वाला है एक पॉइंट पे कि आपका लाइक जो मोनेटाइजेशन है, आपको बहुत हैवी एड्स दिखाने पड़ेंगे। और अगर आपने हैवी एड्स दिखाओगे तो बहुत ही मुश्किल चांसेस है कि मतलब आपका यूज़र आपके प्लेटफॉर्म के साथ बने रहे। क्योंकि अगर Telegram मुझे एक हर तीसरे पेज पे, हर चौथे चैट पे अगर मुझे मैसेज या फिर कोई भी ऐसा ऐड दिखाना शुरू कर देगा तो मैं वैसे ही इसे यूज़ नहीं करूँगा। यही रीज़न है कि व्हाट्सएप आज व्हाट्सएप इतना लाइक मार्केट डोमिनेंट है, क्योंकि ना वो हमें चार्ज करते हैं, ना वो हमारे हमारा लाइक ऐड शो करते हैं। इवन इस टाइम पे अगर हम व्हाट्सएप छोड़ने की हम बात कर रहे हैं तो वो सिर्फ इसीलिए क्योंकि वो अब हमारे डेटा को यूज़ करना चाहता है और एड्स के लिए हमारे लिए कस्टमाइजेशन के लिए जो वो हमारे अदर प्लेटफॉर्म पे, चाहे Instagram चाहे फेसबुक पे प्रोवाइड करता है। तो मोटा मोटा मेरी ओपिनियन, मेरी राय ये है कि Firebase को आप यूज़ कर सकते हो सोशल मीडिया के लिए अगर आप कोई प्रोटोटाइप बना रहे हो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि फुल्ली फ्लेज प्रोडक्ट के लिए जाना चाहिए, क्योंकि उसमें क्या होता है कि आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा उस प्रोडक्ट के लॉन्ग रन पे उस प्रोडक्ट को सक्सेसफुल बनाना। तो ये तो सारी बातें सोशल मीडिया के लिए। तो फिर अब सवाल आता है कि किस प्रोजेक्ट्स के लिए, किस चीज़ों के लिए हमें Firebase को यूज़ करना चाहिए। तो मुझे लगता है Firebase बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ज़्यादा सूटेबल है जब हम किसी एक नॉन सोशल प्लेटफॉर्म पे काम करें। जैसे फॉर एग्जांपल हम ecommerce बना रहे हैं, या फिर हम फॉर एग्जांपल कोई पोर्टफोलियो या फिर इनर ऑर्गेनाइजेशनल टूल बना रहे हैं, या फिर फॉर एग्जांपल अगर आप कोई ऐसा टूल बना रहे हो जिस पे यूज़र बहुत ही कम डेटा रीड एंड राइट करने वाला है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं पर्सनली प्रोजेक्ट पे काम कर रहा हूँ जो मोर मोर और लेस लाइक कैनवा की तरह है, जो लाइक ग्राफिक डिज़ाइनिंग टूल है। तो लाइक इस केस में आप Firebase यूज़ कर सकते हो क्योंकि यूज़र ज़्यादा रीड एंड राइट नहीं करने वाला एज़ कंपेयर टू एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। तो लाइक Firebase बहुत ज़्यादा वाइबल है एक बहुत ही क्विकली किसी भी प्रोटोटाइप, किसी भी आइडिया पे काम करने के लिए, स्पेशली ecommerce के लिए। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please let me know in the comment section. कोई भी क्वेरी है Firebase से रिलेटेड तो आप मेरी प्लेलिस्ट देख सकते हो, जहाँ मैंने बहुत ही लेमन टर्म पे Firebase के सारे कंपोनेंट्स को एक्सप्लेन करा हुआ है। अगर आप development सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेक श्योर आप मेरी प्लेलिस्ट और जो प्लेलिस्ट है, चाहे एच टी एम एल की, चाहे सी एस की और जावास्क्रिप्ट की जो मैं वीडियोस और रेगुलर बेसिस पर डाल रहा हूँ तो वो भी चेक कर सकते हैं। With that being said, I will see you in the next video.